इकरा की एक चीज है कि पिछले दो साल में यानी 2022 के विधानसभा चुनाव के बाद इकरा ने मतलब खुद को ये साबित कर दिया कि वो आप लोगों के बीच है।
हम्म,
तो छह लाख के आसपास यहाँ पे muslim matdata है, आठ लाख के आसपास हिंदू वोटर है, दो लाख के आसपास dalit voter है। ये kairana loksabha सीट पर बसपा के प्रत्याशी दोनों दलों के बीच का अंतर पैदा करेगा।
हम्म,
जितना इकरा को हिंदू वोट मिल जाएगा उतना ही manish chauhan को मुस्लिम वोट मिल जाएगा।
हम्म,
कि mriganka singh को अब जो है वो बेचारी के उसमें है कि कई चुनाव हार चुकी है, इनको इनका सहयोग करना चाहिए, तो ये लाभ उन्हें मिलेगा।
हम्म। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Hindustan 24 पर और मैं आप सबके साथ विपिन चौधरी। 2024 के loksabha chunav को लेकर समाजवादी पार्टी ने अपनी एक और सूची जारी कर दी है और उसमें kairana loksabha से इकरा हसन को अपना प्रत्याशी बनाया है। अब इकरा हसन के पक्ष में किस प्रकार से समीकरण बन सकते हैं, किस प्रकार का kairana loksabha पर चुनाव होने की संभावना है, आज इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार परवेज पंवार जी मौजूद हैं। परवेज जी, बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका हिंदुस्तान 24।
धन्यवाद विपिन भाई, धन्यवाद।
समाजवादी पार्टी ने तो अपने पत्ते खोल दिए हैं, इकरा हसन को kairana loksabha पर अपना प्रत्याशी बना दिया है, तो किस प्रकार के समीकरण रहने की संभावना है?
जी जी। देखिए विपिन भाई, जैसा आपने बताया समाजवादी पार्टी ने आधिकारिक रूप से अपना प्रत्याशी का ऐलान कर दिया, लेकिन अभी भारतीय जनता पार्टी की ओर से अपने प्रत्याशी का ऐलान नहीं किया गया। और वहीं आप बसपा को भी नहीं भूल सकते, बसपा की ओर से भी कोई ऐसा प्रभारी या प्रत्याशी, जैसे बसपा तो पहले ही नियुक्त कर देती थी, लेकिन इस बार न जाने क्यों सन्नाटा सा है बसपा खेमे में। kairana loksabha सीट पर कोई ना तो प्रभारी का ऐलान हुआ, ना कोई सक्रियता है। हालांकि राष्ट्रीय पार्टी है, कोई ना कोई उम्मीदवार चुनाव लड़ेगा। बसपा के प्रभाव की भी सीट है, नकुड़ और गंगोह में तो लगभग एक लाख बीस तीस हजार वोट पर बसपा प्रत्याशियों को मिलते ही रहे हैं पूर्व से ही। तो बसपा का और भारतीय जनता पार्टी क्या करती है उस पर भी बड़ा इसमें देखने वाली बात होगी, क्योंकि अभी सपा ने पत्ते खोले आधिकारिक रूप से।
नहीं, भारतीय जनता पार्टी की तरफ से तो सिटिंग एमपी pradeep choudhary हैं, तो जाहिर सी बात है भारतीय जनता पार्टी उन पर ही दांव लगा सकती है।
देखिए विपिन भाई, बिल्कुल संभावना है, संभावना ही है, आधिकारिक रूप से तो अभी नहीं हुआ, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी की तरफ से भी तो कई दावेदार हैं। manish chauhan को आप इग्नोर नहीं कर सकते, क्योंकि वो लगातार सक्रिय हैं, दावा कर रहे हैं कि उनका टिकट होगा। और दूसरा नाम जो है, जो परिसीमन के बाद पहली बार सांसद बने थे बाबू हुकम सिंह जी, उनकी बेटी mriganka singh भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेता रहे हैं। बाबू हुकम सिंह विधानमंडल दल के नेता भी रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के, तो बड़े नेता रहे हैं। हो सकता है कि उनकी बेटी को भी कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी चुनावी मैदान में उतारे, क्योंकि वो भी तैयारी कर रही है। हालांकि जैसे आपने pradeep choudhary की बात की, तो pradeep choudhary को लेकर भी देखिए, भारतीय जनता पार्टी का खुद का अपना मजबूत सिस्टम है, लेकिन जिस तरह से आपने देखा होगा पिछले छह महीने आप देखिए, पिछले छह महीने में kairana loksabha सीट पर खास करके आप देखिए, सहारनपुर में ये कोई एक्टिविटी नहीं है। मीर भोज प्रकरण को लेकर राजपूत समाज का विरोध, प्रदीप चौधरी के खिलाफ पंचायतें, मुकेश चौधरी के खिलाफ पंचायतें, विधायक तीरथ सिंह के खिलाफ पंचायतें, ये kairana loksabha सीट पर हो रही है, सहारनपुर में नहीं हुई। दूसरा, आप सैनी समाज हमें टिकट चाहिए, हमें टिकट चाहिए, सहारनपुर में नहीं मांग कर रहे हैं, kairana पर सैनी समाज भी टिकट की मांग कर रहा है। तीसरा आप ले लीजिए <clears throat> समाज में ही manish chauhan की और प्रदीप चौधरी को लेकर आप जिस तरह से भले ही ना सार्वजनिक रूप से कहा जा रहा हो, लेकिन इशारों इशारों में कहीं ना कहीं आपस में इनके बीच टकराव की स्थिति है। आपने देखी होगी अभी एक चैनल के माध्यम से एक वहां पे manish chauhan के वहां पर एक मीटिंग थी, उसमें एक कार्यकर्ता कह रहे कि हम हमें अभी ये हमला प्रदीप चौधरी के द्वारा कराया गया। हालांकि सच्चाई क्या है देखो, ये तो सब जानते हैं कि क्या हो सकता है, क्या प्रदीप चौधरी इस तरह के नेता हैं, इस तरह का हमले वाली राजनीति।
हम्म। हम्म। ये तो राजनीति है, आरोप प्रत्यारोप तो चलते रहते हैं।
जी जी, लेकिन ये आरोप प्रत्यारोप विपिन भाई, भारतीय जनता पार्टी अनुशासन की बात करती है कि जिस कार्यकर्ता को भारतीय जनता पार्टी चुनाव लड़ा दे, वो भारतीय जनता पार्टी का बड़े से बड़ा पदाधिकारी उसके लिए काम करेगा और छोटे से छोटा कार्यकर्ता।
हम्म।
लेकिन जब आप अपनी पार्टी के आप कम खाई मान रहे हैं, जब आप सार्वजनिक रूप से इस तरह की बात करेंगे, मान लीजिए विपिन भाई मेरी और आपकी कोई बात होती है, उसमें आप जब अगर हम सार्वजनिक हो जाएंगे तो कहीं ना कहीं गड्ढा बड़ा होने का काम होगा, हम दोनों के बीच कहीं ना कहीं विवाद बड़ा होने का काम होगा जब आप एक दूसरे पे, यानी आप देखिए kairana कांधला ब्लॉक के कुछ गांवों में जो गुर्जर समाज के प्रदीप चौधरी के सजातीय वोटर हैं, वो लगातार बड़े बड़े आरोप लगा रहे हैं कि नहीं आए गांव में कोई विकास नहीं करा, तो इस तरीके से उनको कहीं ना कहीं बैकफुट पर धकेलने की कोशिश उन्हीं की पार्टी में हो रही है, ये मेरा मानना है।
हम्म। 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 मेरा सवाल परवेज जी अब आपसे ये है कि समाजवादी पार्टी ने इकरा हसन पर दांव तो लगा दिया है, लेकिन राजनीति के कुछ जानकार लोगों का कहना यह है कि इकरा हसन इस वर्तमान माहौल में बस मुस्लिम वोटों में ही सिमट कर रह जाएगी, प्लस में उस, उनके पास क्या है?
देखिए विपिन भाई, देश की राजनीति और प्रदेश की राजनीति में खासकर यही रहा है कि एक वर्ग दो विचारधाराओं के बीच लड़ाई होती है, भारतीय जनता पार्टी को जिताने के लिए और भारतीय जनता पार्टी को हराने के लिए।
हम्म।
ये हमेशा से, मतलब अभी कुछ समय से इस तरह का जो बसपा के सोशल इंजीनियरिंग फेल होगी, किसी अन्य यानी जिस जाति के उम्मीदवार को बसपा या sapa उतारती है, आप गंगू का उदाहरण ले लीजिए। राजनीतिक जानकारों की माने तो sapa से यहाँ गुर्जर उम्मीदवार थे और भाजपा से, तो क्या हुआ, भाजपा के साथ गुर्जर चला गया, sapa के साथ नहीं गया। ऐसे ही आप अन्य सीटों पर भी ले लीजिए जहां अन्य दल ने भी गुर्जर उम्मीदवार उतारा था और भारतीय जनता पार्टी ने भी कई सीट तो ऐसी भी है। नकुड़ के बारे में कहा जाता है कि सैनी समाज ने अपने सैनी मंत्री जी को छोड़ के भारतीय जनता पार्टी को वोट दे दिया। तो इस तरह की राजनीति तो चल रही है, हालांकि देखिए हमारी जो पश्चिम उत्तर प्रदेश को लेके जो होता है, यहाँ पे क्या होता है भाई साहब, बसपा को इग्नोर नहीं किया जा सकता।
हम्म।
यानी बसपा का वोट बैंक हिंदू और मुस्लिम दोनों से अलग रखा जाता है।
हम्म।
जब आप किसी भी सीट की बात करेंगे तो उसको तीन एंगल में बताएंगे कि इतना मुस्लिम वोटर है, इतना हिंदू वोटर है और इतना dalit voter है। तो ये चीज होगी। तो छह लाख के आसपास यहाँ पे muslim matdata है, आठ लाख के आसपास हिंदू वोटर है, दो लाख के आसपास dalit voter है। बसपा के आप कितने कैंडिडेट उठा लो, डेढ़ लाख वोट उनके सिंबल पर पड़ता रहा है।
हम्म।
विधानसभा चुनाव के नतीजे देख लीजिए, लोकसभा देख लीजिए, कोई सा भी, तो ये चीज भी बड़ा फैक्टर रहेगा। पूर्व में हरेंद्र मलिक भी बड़ा फैक्टर रहे थे, चालीस पैंतालीस हजार वोट गंगोनाकुड़ से उन्हें मिले थे।
हम्म।
तो कुल मिला के जब भी ऐसी स्थिति थी, पुलवामा हमले के बाद भी हिंदू मुस्लिम चुनाव हुआ था, पूरा एचएम पर ही चुनाव होता है पश्चिम उत्तर प्रदेश में, खासकर जो जिस बेल्ट की हम जिक्र कर रहे हैं, तो चुनाव तो इसी कंडीशन में होता है।
हम्म।
विधानसभा चुनाव में आप देख लीजिए, एचएम फैक्टर पूरा हावी रहा है।
हम्म। हम्म।
कैराना जैसी सीट पर भी पूरा, विधानसभा पर भी पूरा एचएम फैक्टर रहा है। यहाँ तक कि भारतीय जनता पार्टी को जाट मतदाता बड़े उस प्रसन्न चौधरी जो राष्ट्रीय लोकदल के उम्मीदवार थे, उनके खिलाफ भी बड़ी संख्या में वोट भारतीय जनता पार्टी को मिले।
हम्म।
उन्हें भी जाट बाहुल्य क्षेत्रों में हार का सामना करना पड़ा। मुस्लिम उनके विधानसभा चुनाव में सारथी बने थे, जिसके चलते वो विधानसभा पहुंचे थे। तो ये चुनाव तो पश्चिम उत्तर प्रदेश में तो एचएम पर ही होता है।
जिस समय समाजवादी पार्टी और राष्ट्रीय लोकदल का गठबंधन था तो उस समय कुछ राजनीति के जानकारों से हमारी बात होती थी, तो वो लगातार कहते थे कि यहाँ पर इकरा हसन की स्थिति बड़ी मजबूत है। तो jayant choudhary ने जिस जिस तरीके से पाला बदल लिया है, तो वो जाट समाज का वो जो लाखों वोटर है, वो निश्चित रूप से उनमें से लगभग जो है अस्सी पचासी परसेंट नब्बे परसेंट के करीब भाजपा की तरफ ट्रांसफर होगा।
विपिन भाई,
तो उन उन वोटों की भरपाई इकरा हसन कहाँ से करेंगे?
विपिन भाई, मैं आपको एक जमीनी सच्चाई बिल्कुल जो हमने 2022 के विधानसभा चुनाव में देखी, अगर शामली में राष्ट्रीय लोकदल के सिंबल पर जाट उम्मीदवार चुनाव लड़ रहा है और जाट वोट दे रहे हैं, तो जीत का अंतर क्या होना चाहिए?
हम्म। हम्म। हम्म।
लगभग साठ सत्तर हजार वोट होना चाहिए।
हम्म।
जीत का अंतर क्या था प्रसन्न चौधरी?
हम्म।
दस हजार। तो भी जब जब मुस्लिम तो एक तरफा लामबंद था 2022 में भी सपा के पक्ष में, सपा आरएलडी गठबंधन में, तो उस स्थिति में तो प्रसन्न चौधरी को लगभग साठ सत्तर हजार वोट से चुनाव जीतना चाहिए था। अगर जाट उनको यानी राष्ट्रीय लोकदल के सिंबल पर वोट दे रहा था जाट, तो साठ सत्तर हजार से, हाँ, लेकिन विपक्ष को ये एक जैसे बाउंसर होती है ना, एक एक मानसिक रूप से अटैक दिया है, दिमाग पर अटैक गया है कि यार जाट आपसे नाराज हो गया, चाहे वो मिल रहा था नहीं मिल रहा था ये अलग बात है, लेकिन जाट समाज एक बड़ा बहादुर समाज है और लगातार मतलब अगर वो विरोध भी करता है तो मुखर होकर करता है। तो ये कहीं ना कहीं ऐसा नहीं है। इसके बाद एक चीज बड़ी निर्णायक होगी कि अगर बसपा अलग चुनाव लड़ती है तो चंद्रशेखर सपा का साथी बनेगा।
हम्म।
तो कहीं ना कहीं कुछ वोट जो प्लस हो सकता है सपा के लिए, चाहे वो सहारनपुर लोकसभा सीट पर हो, चाहे वो कैराना पर हो, चाहे बिजनौर पर हो, वो दलित वोटरों का कुछ हिस्सा,
हम्म। हम्म।
क्योंकि दलित समाज में चंद्रशेखर लगातार आरक्षण खत्म, संविधान खत्म करने की बात को लेकर जाते हैं, तो युवाओं में इस चीज को लेकर भी है कि भारतीय जनता पार्टी हो सकता है कि आपका आरक्षण खत्म कर दे, संविधान पर कुछ ऐसा कर दे कि संविधान बदल दे, कुछ इस तरह की बातें चंद्रशेखर करते रहते हैं। तो हो सकता है कि कुछ हिस्सा जो भारतीय जनता पार्टी को हराना चाहता है दलित, वो शायद इसके पक्ष में आ जाए सपा के।
अब अगर समाजवादी पार्टी, बहुजन समाज पार्टी और ये congress तो अब अलग हो गई है गठबंधन से, ये खबर भी आज निकलकर सामने आ रही है।
जी, congress और सपा का गठबंधन भले हो जाए, बसपा सुप्रीमो mayawati तो ऐलान कर चुकी है, दो बार ऐलान कर चुकी है। कल भी उन्होंने ट्वीट किया कि मैं किसी के साथ चुनाव नहीं लड़ूंगी, अकेले चुनाव लड़ूंगी।
हम्म।
विपिन भाई, आप एक चीज नोट करिए, kairana loksabha सीट पर बसपा के प्रत्याशी दोनों दलों के बीच का अंतर पैदा करेगा।
हम्म।
जिस तरह से चर्चाएं है कि kairana loksabha सीट से बसपा सैनी समाज के किसी उम्मीदवार को चुनावी मैदान में उतारने की तैयारी में है, चर्चाएं हैं, तो अगर इस तरह से आता है तो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी के लिए बड़ा नुकसान होगा और सपा के लिए बड़ा फायदा भी होगा।
हम्म। अगर किसी मुस्लिम को बसपा चुनाव मैदान में उतार देती है,
बसपा अगर मुस्लिम को चुनाव में उतार देती है, अगर मजबूत से मजबूत भी आप देख लीजिए, साहिल खान के मुकाबले choudhary indar sain को मुस्लिम वोटर मिल गया, उसके धर्म सिंह सैनी को मिल गया साहिल खान के मुकाबले, choudhary indar sain जी के मुकाबले को मिल गया नोमान मसूद के मुकाबले।
हम्म।
तो बसपा के सिंबल पर मुस्लिम इतना मैं नहीं मानता कि विश्वास कर पाता है।
हम्म।
एक चीज आम मुस्लिम से हमारी बात होती है जो सामान्य सी, कि वो उनका कहना है कि भाई jayant choudhary जी थे, jayant choudhary भी भारतीय जनता पार्टी के साथ चले गए, बसपा के बारे में भी चर्चाएं रहती, तो कम से कम अखिलेश के बारे में ये तो है कि वो भाजपा के साथ नहीं जाएगा, तो इस वजह से भी मुस्लिम उस पर विश्वास करता है।
हम्म। हम्म। मतलब आपके कहने का तात्पर्य ये है कि अगर बसपा समाजवादी पार्टी के साथ गठबंधन कर लेती है और इकरा हसन यहाँ से चुनाव लड़ेंगे ही, तो मतलब फायदा भाजपा को होगा।
अगर बसपा और सपा गठबंधन, पिछला चुनाव देख लीजिए, डेढ़ लाख वोट pradeep choudhary के जादू ही बढ़ गए।
हाँ। हम्म।
तो mriganka singh जिस चुनाव को mriganka singh ने लड़ा था, mriganka singh चार लाख कुछ पे सिमट गई थी, pradeep choudhary पांच लाख क्रॉस कर गई, छह लाख के नजदीक पहुंच गई।
हम्म। हम्म। मतलब बसपा का वोटर भाजपा की तरफ ट्रांसफर हो जाएगा।
हो सकता है, हो, कहीं से तो वोट आया ना भाई विपिन भाई, वो कहीं से तो वोट आया है, कहीं से तो वोट आया है ना वो।
हम्म। हम्म।
भाई एक लाख भाई pradeep choudhary का ऐसा कोई मैजिक नहीं कि भाई गंगोह में mriganka singh जी को भी बढ़त मिल रही थी, नकुड़ में प्रदीप जी भी आ रहे, मृगांका जी भी आ रही थी, तो ऐसा कोई मैजिक तो हुआ नहीं।
हम्म। हम्म।
वो कहीं ना कहीं dalit voter ही शायद गया होगा भारतीय जनता पार्टी। ऐसा हो जाता है ना विपिन भाई के अगर डेढ़ लाख वोट है, बीस तीस आपको मिल गया, एक लाख उधर चला गया, तो इस तरह का भी हो जाता है।
परवेज जी, अगर इकरा हसन के मुकाबले pradeep choudhary हों तो फिर किस तरीके की फाइट की संभावना है?
तीन विधानसभा सीटों के लोगों की जो शामली, कैराना और थाना भवन निर्णायक होंगी।
हम्म।
शामली, kairana और थाना भवन निर्णायक होंगी क्योंकि वहां जमीन पर ये चीज विपक्ष कह ले या भारतीय जनता पार्टी के ही नेता पहुंचाने में कामयाब हो गए कि प्रदीप चौधरी क्षेत्र से दूर रहे, भले ही वो शुक्रवार को शामली बैठते रहे। ये चीज जमीनी स्तर पर उन तीनों विधानसभा सीटों में फैल गई है, चाहे वो भारतीय विपक्ष से ज्यादा रोल भारतीय जनता पार्टी के नेताओं का है।
इकरा हसन और manish chauhan आमने सामने हो जाएं,
बड़ा दिलचस्प मुकाबला होगा। लेकिन क्या नकुड़ गंगोह में जो जो नुकसान जिस तरह से चल रहा है वो इधर भी झेलना पड़ सकता है। आप एक चीज और देखिए manish chauhan की, manish chauhan के कार्यक्रम जो होते हैं वो मुस्लिम बाहुल्य गांव में होते हैं, उनके सजातीय गांव पड़ते हैं बीच में, वहां कोई कार्यक्रम नहीं उनका। अगर आप भारतीय जनता पार्टी से तैयारी कर रहे हैं तो आपको सब में जाना चाहिए। आप मानेंगे ना, हिंदू गुर्जरों के बाहुलता का क्षेत्र है गंगोह नकुड़, बताइए किस गांव में जाते हैं manish chauhan, किस किस गांव में प्रोग्राम हुआ है? तो कहीं ना कहीं वो ये दर्शाने कहीं ना कहीं वो ये दर्शाने की कोशिश करे कि मुस्लिम उनके साथ हैं, तो ये चीज है।
हाँ, मुस्लिमों में ज्यादा कार्यक्रम हो रहे हैं। तो मतलब मुस्लिमों में कुछ प्रभाव पड़ सकता है अगर manish chauhan चुनाव लड़े तो?
mriganka singh एसेट साबित हो सकती। जब आपने आपका पहला सवाल था कि क्या इकरा को हिंदू वोट मिल जाएगा, तो यही बात भारतीय जनता पार्टी के लिए भी लागू होती है। जितना इकरा को हिंदू वोट मिल जाएगा उतना ही manish chauhan को मुस्लिम वोट मिल जाएगा।
अगर इकरा हसन के सामने mriganka singh चुनाव मैदान में आती हैं तो
फिर चुनाव बड़ा टफ है, क्योंकि mriganka singh के साथ सहानुभूति है, mriganka singh के साथ सहानुभूति है। लेकिन इकरा की एक चीज है कि पिछले दो साल में यानी 2022 के विधानसभा चुनाव के बाद इकरा ने मतलब खुद को ये साबित कर दिया कि वो आप लोगों के बीच है। चाहे वो देखिए उससे हटके आपने सवाल किया था ये पहले, इकरा हसन को लेके हिंदू हो या मुस्लिम हो, सबकी एक राय है कि अच्छी लड़की है, मेहनती है, इस तरह की कि आप भी हमारे साथ पत्रकारिता करते हैं तो सामान्य सी बात है, चाहे वो हिंदू है चाहे मुस्लिम है, सबकी ये बात रहती है कि भाई इकरा अच्छी लड़की है, मेहनती है, मेहनत करती है, हंस हंसमुख है, इस तरह की बातें आम हिंदू भी करते हैं, मुस्लिम भी करता है। तो इकरा के बारे में ये है, mriganka singh के बारे में ये है कि mriganka singh को अब जो है वो बेचारी के उसमें है कि कई चुनाव हार चुकी है, इनको इनका सहयोग करना चाहिए, तो ये लाभ उन्हें मिलेगा, मेरा मानना है।
और इस सीट पर choudhary indar sain, जिनका काफी प्रभाव भी है, वो भी टिकट मांग रहे थे, लेकिन टिकट इकरा हसन का हो गया। तो हाँ,
sapa के नेता है, sapa के नेता है, तो sapa ने उन्हें विधानसभा चुनाव भी लड़ाया था। हालांकि राजनीति में मतभेद रहते हैं, सब जानते हैं कि मतभेद है, देखते हैं क्या निर्णय लेते हैं। वैसे तो पार्टी के हैं, समाजवादी पार्टी के हैं, तो हो सकता है समाजवादी पार्टी के साथ रहे, समाजवादी पार्टी के लिए कह भी चुके हैं वो पूर्व में कि जो भी उम्मीदवार होगा उसके लिए काम करेंगे के इंटरव्यू में।
चलिए, तो परवेज पंवार जी को आपने सुना। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। अगली वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक बने रहिए Hindustan 24 के साथ। नमस्कार।